नहीं जाता है सब एक जैसे नहीं हो सकते कोई ऐसा होता है अपने परिवार में जो गवमाथा की रक्षा के लिए अगरन होता है कोई ऐसा होता है अपने परिवार में कि गवमाता की रक्षा के लिए आगे रहता है, कोई ऐसा रहता है कि वो गवमाता को मानता ही नहीं है, कोई ऐसा होता है कि पित्रों के प्रती उसका आधर होता है, कोई ऐसा होता है कि वो पित्रों को मानता ही नहीं है, कोई ऐसा होता है कि वो मंदिर में बहगवान को प्रणाम करना जानता है, कोई ऐसा होता है कि मंदिर में बहगवान की मूर्ती को भी पत्थर मानता है, कोई ऐसा होता है बहगवान को प्रणाम करता है और कोई ऐसा होता है कि बहगवान का मान करता है। सब तराते लोग इस अंसार्शागर में हैं। कपड़े उन्चे होते चले गए और व्यक्ति के जो कर्म है वो नीचे होते चले गए कपड़े उन्चे हुए कर्म नीचे हुए थोड़ा अगर पड़ लिख जाओ आपको अच्छी नोकरी मिल जाए आप अच्छे शहर में रेने लगो तो यह मत सोचना कि हम अधुनिक हो गए और अपने संस्कारों से भी हिन हो गए अच्छी नोकरी अगर मिल गई अच्छा पद मिल गया अच्छा शरीर मिल गया अच्छे पड़ लिख गए तो यह प्रयास करना कि हम दूसरे के लिए कोई प्रेंड़ना बन जाएं अच्छे पद पर होने के बाद भी हम ऐसा काम करें कि दुनिया के लोग देखकर हमारे जैसा कुछ कारे करना करा रहा है जो बहुत पड़ा लिखा होता चले जाता है बहुत बिद्वान बनता चले जाता है अच्छे लोगों में उसकी बेठक होने लगती है नोकरी अच्छी मिल जाती है बड़े शहर में रहने लगता है तो दो चीजें उसके घर में उसकी इस्त्री के पास से चली जाती है हमारी इस बात का लोगों को बहुत बुरा लगेगा कि गुरुजी कोडिया में बेठकर आज इवाली बात बोली लगे लगे तो उसमें कोई विशेश वाले अपनी जेलते जादा हो जादा टेंसन लेकर कथा नहीं करते बहुत पड़ली है बहुत विद्वान हो गए बहुत अच्छी नोकरी हो गई शेहर में मकान हो गया शेहर में ब्लेट हो गया शेहर में जाकर तुम रहने लगे तुमारी एजुकेशन के हिसाब से तुमारे मित्र हो गई तुमारी पढ़ाई के हिसाब से तुमारी सोसाइटी हो गई तुम्हारी पड़ाई के हिसाब से तुम्हारी नोकरी के हिसाब से तुम्हें लोग मिल गए पर उसके घर की इस्त्री के पास से दो चीजे चली गए एक मान का सिंदूर कम होते चले गया और दूसरा माथे की बिंदी धीरे धीरे कम होती चली गए बोलो नी कोडिया के जीजियों सही है कि गलाब जितना ज़्यादा व्यक्ति अपने आपको अप्टूटेट समझने लगता है कि हम पड़े लिखे हैं हम विद्वान हैं हम ग्यानवान हैं धीरे धीरे उसके उसने मांग में सिंदूर भरना बन कर दिया मार्थे परबिंदी लगाना बन कर दिया हम करते हैं आपसे ज़्यादा पड़ाई में अबबल आपसे ज़्यादा एजुकेशन में अबबल आपसे अच्छी अंग्रे जी बोलने वाले दक्षिन में साउथ में बहुत सारी बेटियां भी हैं बहुत सारे बेटे हैं पर एक भी दक्षिन में साउथ में आप जाकर देखना वहां का एक कोई लड़का कोई लड़की कॉलेज पढ़ने वाला इसकूल पढ़ने वाला आफिस में नोकरी करने वाला सरकारी नोकरी करने वाला बड़े पत पर बेठने वाला किसी एक व्यक्ति को ऐसा बता देना कि जिसके सिर पर तिलक नहीं हो और जिस नारी के मस्तद पर बिंदी नहीं हो और बाल में गजरा नहीं हो साउथ में रहने वाली एक कन्या, साउथ में रहने वाली एक इस्त्री, साउथ में रहने वाली एक लड़की, आगर पढ़ने जाती है तो पहले अपने माथे परतिलक लगा कर गजरा लगा कर भगवान की भक्ती का आनंद पा कर जाती है एक हमारे यहां की फिल्मे बनती है तो उन फिल्मों में हमारे देवताओं का और मंदिर का मट का संतों का अपमान बताया जाता है और साउथ दक्षिन की फिल्मे बनती है तो उस प्रते फिल्म में मंदिर का दर्शन बताया जाता है मंदिर की पूजान बताया जाता है अच्छा दोगे तो अच्छा मिलेगा दक्षिन में मंदिर के प्रती भगवानी के प्रती लोगों को जागरित किया जाता है इसे लिए साउट की बेटियां बेटे माथे परतिलक लगा कर स्कुल जाते हैं नोकरी करने वाली बेटियां जाती है तो माथे परतिलक लगा कर घजरा लगा कर अपने आफिस में जाती है अधिक जदा पढ़ जाओ अच्छी नोकरी मिल जाए शहर में घर हो जाए शेहर में फ्लेट हो जाए, शेहर में मकान हो जाए, तुमारी सोसाइटी अच्छी हो जाए, तुमारे मित्र दोस्त, तुमारी कालोनी के हिसाब से मिल जाएं, कितने भी अच्छे मिल जाएं, पर अपने संसका, अपने माता पिता ने जो तुमको संसकार दिये हैं, वो संसकार जूटना नहीं चाहिए, तो संस्कार समाप्त नहीं होना चाहिए। माथे की बिंदी और जिवान पर हिंदी कभी समाप्त नहीं होना चाहिए या महमेशारे होना चाहिए। इसको समाप्त नहीं होने लिए। हमारे बीच में सबरी नारायंड वाले महराजी पदारे हैं, एक बार जोरदार पाजी बजात पर स्वादर करें।